दोस्तों अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले गंटे को भी दबादें तिक हम लागते रहते हैं नेने बिजनेस आइडियाज और नेनी जनकारी केवल आपके लिए बहुत सारे वीडियो यूटूब पर देखे हों लेकिन उन वीडियो में आपको पूरी जनकारी नहीं भी और आपके मद में कितने सवाल अदूरे होंगे इस वीडियो में आपके उन्हीं सवालों को पूरा करने की कोसिस करें इसलिए अगर आप पेपर कप बिजनेस अब में पार्टी और फॉंक्संग में आइस्क्रीम इंडस्टी, रेस्टोरेंट, रेलवेस, वूटार्स और भी दूसरे जगों पे काफी मात्रा में किये जाता है और इस वजह से आपको पता चलता है कि मार्केट में इसकी डिमांड पहुए है डिमांड च्थ करने के बाद आपको जूरुद हो कि सर्वे करने की और सर्वे से आपको यह पता चलता है कि आपके आपके एरिये में किस तरह के पेपर एमल से चेपा अप dirt कृता है आपके एरिया की रिक्वार्मेंट पता चल जाएगी और जब आप मसीन का ओडर करेंगी तो आप अपनी जुरुत के हिसाब से मसीन सप्लायर से मसीन पेपर कप के लिए दो तरगा पेपर लगता है पहला जिससे कप त्यार होती है और दूसरा जो कप के बॉटम में लगता है और आपको ये दूनों तरगे पेपर एक ही सप्लायर के पास में जाएगी ब्लैंक के लिए जो पेपर लगता है उसका प्राइस 80-90 रूपीज पर के जैसा कि मैंने बताया कि पेपर कप की मनिफाक्चिरिंग शुबρ rok, टियाउनक की प्रिंटिंग के डिजाइन के जिसे मसी बनाने के बाद प्रिंड की प्रिंटिंग प्रिंटिंग की जाती है उते हैं蔥 और यह सीट पे अपन आज पास के आस्पास के ओफसेट प्रिंटर स quality भी अच्छी रही और इस काम के लिए उपर सिट चार्ज करते हैं दोस्तों प्रिंटिंग के बाद रिंटेट सिट कू डाइ कटिंग मसीन के जरी काट लिया जाता है और जब सिट कट जाती है तो उसे ब्लैंक के लिए और फिर इनी ब्लैंक का यूज किया जाता है पेपर 32 इंच 25 इंच इंटू 70 इंच 35 इंटू 42 इंच या 40 इंच इंटू 62 इंच और मार्केट में जो मसीन है वो एक घंटा में 800 बार पंच करने से लिए कि 3000 तक पंच कर सकती है मसीन का प्राइस भी उसके साइज और प्रोडुक्सिन के इंसाब से कम और ज्यादा होता है इसलिए आप अपने बजट की इंसाब से यह मसीन खरीज सकते हैं और मसीन में एक पैनल लगा होता है जिसके जड़ी आप पंच करने की टाइमिंग नी सेफ कर सकते हैं कि कितने सेकेंड के बाद यह मसीन पंच करें दोस्तों पंची मसीन से निकले ब्रैंक के जड़ी पेपर कप मसी पंच कर आड़ और प्रड़क्शन को बढ़ाते हुए और भी मसीन खरीच सकते हैं दोस्तों पेपर कप मसीन से निकले तयार पेपर पको आप पैकर मार्केट में सेल करने के लिए पह सकते हैं दोस्तों पेपर का बिजनेस लिए एक या दूए स्किल्ड ऑपरेटर और एक जूरत हो क्योंकि इसकील ऑपरेटर के जली आप प्रड़क्श को क्वालिटी और वेस्टेज को कंट्रूल रह सकते हैं और अगर आपका इसकील ऑपरेटर अच्छा होगा तो आपकी फिनिस प्रड़क्श की क्वालिटी और भी अच्छी हो 37 कप में लिकेज और दूसरी प करेगा और आपका प्रॉडक्शन और प्रॉफित मार्जिन मैं डिन रहेगा दोस्तों प्रॉडक्शन के बाद पकेजिंग के लिए प्लास्टिक पानी या क्रुटिटीद बॉक्स का यूज कर सकते हैं कंते हैं और उसका फाइदा यह होगा कि बॉक्स आपको सस्ता हिए औ कम आईगे और यह एक important factor क्योंकि अपकी cost जितनी कम आईगी आपका profit margin उतना बड़ेगा दोस्तों paper cup business में आप जितने भी छोटे-छोटे परसेंट और bottom 30% होता है और इस हिसाब से आपके एक cup के production cost 14 पैसे के आसपास आती है जो थोड़ा कम और जड़ा भी हो सकता है रोमेट्री के price के इसाब से या दूसरे factor से और other expense जोडने के बाद जैसे electricity, labor charge, transportation, per cup की cost 21-22 पैसे पर पाप हो जाती है और जिससे आप 5-10 पैसे per cup के profit margin के साथ आगे बेश सकते हैं market competition की हिसाब से और अगर आप एक paper cup machine के जड़िए पर गंटे 15 सक भी त्यार करते हैं 75 ml के तो आप 24 घंटे में 36 जर कप त्यार कर सकते हैं और महीने में 26 दिन काम करके 9 लग 36 जर कप त्यार कर सकते हैं और उसी हिसाब से आप अपना हमारे च अपने बुडियो में इसना ही गूप करता हूं कि अपनी बुडियो जूर पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना आप गुले और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नहीं बिजनस आडियेस पहुचे सबसे पहले आपके पर